तो हम बात कर रहे थे चंद्रमा और मंगल की यूती के बारे में चंद्रमा और मंगल की यूती अगर आपके चार्ट में बारवे भाव में बन रही हो तो इस यूती के किस परकार के प्रिणाम आप लोगों के सामने आ सकते हैं इसके बारे में हम विस्तार से बात कर रहे हैं अगर आपका भी चंद्रमा और मंगल की यूती आपके कुंडली में बारवे भाव में बन रही हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा जरुरिक हो जाता है तेखे बारवे भाव में जब भी चंद्रमा और मंगल की यूती बनेगी तो जातक छोटी-छोटी बातों पर नाराज हो जाएगा किसी से, छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा हो जाएगा, वो किसी एक निरने पर लंबे समय तक टिकावा नहीं रह सकता, उसका अवचेतन मन बहुत ज़्यादा एस्तिर रहेगा, वो कोई भी डिसीजन एक बार ले ले तो उसको बार-बार बदलेगा, हर दिन उसका डिसीजन अलग होगा, इसके लावा ऐसा जाब तक कभी भी अपनी दिंचरिया जो है उसकी या उसका जो डेली का कोई काम है, उसको वो इस्तिरता स चिंता, स्वास्त को लेकर इस्यूज, बहुत सारे खर्चे, बहुत सारे गलत डिसीजन की वज़े से नुक्षान और अवर थिंकिंग की प्रोबलम, मानसिक तनाव, ये सब देखने को मिल सकता है, चंद्रमा और मंगल का साथ में कंजक्शन होना कुछ हद तक हम काफी अच जलजी दिखाएगा, साथी जान तक कुछ अचकर कार्य करें की तरफ जा सकता है, लेकिन वास्तम में उसंको सही प्रकार से मौका नहीं मिल रहे हैं, या उसके काम को करने की प्रिस्थ्थेत्य नहीं बन रहे हैं तो ऐसे में वह बहुत जल्दी क्योण हो जाएंगा, क्यों जीवन को एक आनंद में तरीके से जीने या विलासिता पूर्ण तरीके से जीने की तरब भी प्रेरित करती है। चंदरभा और मंगल की ये यूति कुछ हद तक आपको मानसिक रोप से चिंता और बैचनी उन कारियों के लिए दे सकती हैं, जो आपके घर से समंदित हैं, जो आपकी डेली लाइप से समंदित हैं, जो आपके भर्मन करने से समंदित हैं, या कोई भी जब आप योजना बनाते हैं, उन कारियों से समंदित हैं। जातक का अपने आप स्थिर रह पाना बहुत मुस्किल है, वो कुछ भी गलत तरीका अपनवा सकता है, किसी भी काम को करने का, गलत गतिविदी में सामिल हो सकता है, और उसको इससे काफी नुक्सान होगा, जातक अकसर दूसरों पर अपना रोब जमाएगा, और कभी-कभी वो गलत तरीके से किसी को ट्रेट कर सकता है, जातक को मुख्य रूप से अवर्थिंकिंग की प्रोब्लम या गुस्से की प्रोब्लम बहुत जादा रहेगी, इस परकार का जातक विदेश में काफी बार जा सकता है, विदेश यात्रा का मौका उसको बहुत जादा मिलेगा, इवन जातक को अपने देश में भी काफी भर्मन के मौके मिल सकते हैं, पर उसको कुछ न कुछ ऐसा कारिय उसकी लाइफ में हो जाएगा, या कोई ऐसी गटना उसकी लाइफ में हो जाएगी, काल्पनिक रूप से बहुत मजबूत बनाएगा, ऐसा जातक कोई भी बड़ा स्पीकर हो सकता है, बहुत ही क्रियेटिव वरक करने वाला ऐसा जातक हो सकता है, साथ में ऐसा जातक कोई भी जब एक बार निरने लेगा, उस काम को तुरंथ करना चाहेगा, वो किसी भी काम को पूरा करने के लिए वेट नहीं कर सकता, किसी भी काम के लिए उसके अंदर धहरिये नहीं होगा, धहरिये की बहुत ज़्यादा कमी देखने को मिल सकती है, चंदरमा और मंगल का ये कंजक्षन जातक को बार बार किसी काम को तेजी से करने के लिए प्रिरित करेगा, जब भी ये कंजक्षन बहुत ज़्यादा क्लोज हो, तो जातक को काफी समस्याओं का सामना करना पड़ेगा, वो किसी भी एक काम को जब स्टार्ट कर देगा, उसको वो पूरा नहीं कर पाएगा, वो बार बार किसी दूसरे काम को स्टार्ट करेगा, और ऐसे में वो बहुत सारे कारिये अधुरे छोड़ देगा, इससे जातक को फाइनेंसली काफी नुकसान हो सकता है, mentally वो काफी disturbed हो सकता है ऐसे जातकों में हम ये भी देख सकते हैं कि ये बहुत ज़्यादा sore tempered होते हैं मन इनका सांत नहीं रहता ये अक्सर अपने physical workout पे बहुत ज़्यादा ध्यान देंगे अपने आपको physically strong बनाने पर बहुत ज़्यादा ध्यान देते हैं ये आपको ऐसे जातक अक्सर जिम वगरह में मिल जाएंगे बहुत ज़्यादा जिम में busy रहना या workout में बहुत ज़्यादा busy रहना इनकी एक natural परवर्ती हो सकती है चंदरबावर मंगल का conjunction बारवे भाव में है तो जातक को भूमी से समंदित विवादों का सामना करना पड़ सकता है और जातक को अपने घर या परिवार को छोड़ कर कहीं दूर रहना या बसना पड़ सकता है चंदरबावर मंगल के इस conjunction की वज़े से जातक कुछ हद तक अपने आपको लेकर बहुत बेचेन रहेगा वो अपने उपर कभी-कभी आतमविस्वास नहीं दिखा पाएगा जब भी वो कोई नया काम कर रहा है या वो कोई नये काम की प्लानिंग कर रहा है वहाँ पर वो वेवस्तित तरीके से उस काम को नहीं कर पाएगा तो ये जो conditions है ये जो इस्तितिय हैं जातक को काफी परेशान कर सकती है उसकी डेली लाइफ को बहुँ ज़दा effect कर सकती है जब भी इस परकार की इस्तिती बने तो जातक काफी क्रूर हो जाएगा, आक्रामक हो जाएगा, गुस्य में आकर वो अपना खुद का ही नुकसान कर लेगा इस प्रकार से जातक की मानसिक प्रवर्थी अच्छी नहीं दिखती, उसमें बहुत ज़्यदा आवेक की परधानता दिखती है चंद्रमा जब भी मंगल के साथ इस्तित होते हैं ऐसे में आपकी भावनाओं पर चंद्रमा का पूरा प्रभाव होता है लेकिन मंगल का भी पूर्ण रूप से प्रभाव होता है ऐसे में भावनाओं बहुत ज़्यादा तिवर्ख हो जाती है अपने उपर खुद पर कंट्रोल करना काफी मुस्किल हो जाता है अपनी भावनाओं पर कंट्रोल करना मुस्किल हो जाता है अपने विचारों और मन पर कंट्रोल करना काफी मुस्किल हो जाता है जातक के लिए इस प्रकार से बहुत सारे ऐसे विचार आपके मन में आएंगे जो वास्तम में सही नहीं होंगे या आपको मानसिक रूप से वो परेशान करेंगे चंद्रमा और मंगल की बारवे भाव में यूती है तो जातक को हर रिस्ते में बहुत ज़्यदा अटेज्मेंट रहेगी जातक दूसरों के लिए अपनी लाइफ को दान कर सकता है वो अपनी कोई भी चीज दूसरों को दान कर सकता है इवन वो किसी की साहिता भी कर देगा तो बदले में कुछ लेगा नहीं तो ऐसा जातक बहुत दानसिल भी हो सकता है, दानी भी हो सकता है, दूसरों की help करने वाला हो सकता है, लेकिन बदले में इनको कोई भी appreciation या किसी प्रकार की साहिता नहीं मिलेगी. चंद्रमा मंगल की साथ यहां है, तो जातक को अपने भाई बेनों की साथ अच्छे रिस्ते रखने चाहिए, वरना जातक को बहुत ज़्यादा विवाद का सामना करना पड़ सकता है, इवन जातक अपने कारिये छितर में भी अगर अच्छा परदर्शन कर रहा हो, तो वो का कामने वाले का नुकसान करेगा, बट कभी कभी अपना भी बहुत ज़्यादा नुकसान कर देता है, इस परकार का जातक किसी को भी सबग सिखान में काफी माहिर हो सकता है, ये युद्ध में माहिर हो सकते हैं, हथ्यारों से जुड़े हुए कारियों को करने में माहिर हो सकत इस परकार के जातक decision लेने में बहुत ज़्यादा जल्दी करेंगे और यह इनके लिए कभी-कभी बहुत बड़ी समस्या बन जाता है जब भी इस परकार के इस्तिती हो आपको चंद्रमा को मजबूत करना चाहिए चंद्रमा को बहुत ज़्यादा strong करना चाहिए और कौसिस करने चाहिए कि आप किसी भी एक काम को जब करने जा रहे हैं या किसी भी काम के लिए planning करें तो वहाँ पर अपना पुरा focus करें ना कि आप उस काम को छोड़कर किसी और काम के बारे में सोचें तो यहाँ पर जातक पैसेंस नहीं रख पाता चंद्रमा और मंगल की यूति अगर आपके कुणले में बारविभाव में है तो यह रिस्तों में काफी नुकसान करेंगी क्योंकि आप बहुत ज्यादा expectation अपने हर रिस्ते में रखेंगे और यह आपके लिए बहुत ज्यादा प्रेशानी का कारण बनेगा हर रिस्ता आप आपसे कुछ ना कुछ लेगा आपसे कुछ ना कुछ वह expect कर रहा है जबकि आप भी हर कुछ किसी भी रिस्ते में जब expect कर रहे हैं तो वह चीज आपको मिले या ना मिले लेकिन जो लोग आपसे कुछ expect कर रहे हैं आप उनको वह चीज जरूर देंगे या उनकी जो इच्छ पाइदा उठाते हैं. अब जब भी चंदर्मा और मंगल की ये स्तिती बनेगी, बारवे भाव में जब इनकी उतिती बनेगी तो जातक का वेभाहिक जीवन एस्तिर रहेगा, जातक को अपने जीवन साती से काफी अटेज्मेंट हो सकती है और जातक अपने जिवन साती से काफी ऐसंतोष्ट हो सकता है बहुत ज़्यादा वैचारिक मतवेद देखने को मिल सकते हैं और फिजीकली भी वो अपने रिस्तों में कभी भी संतोष्ट नहीं रहेगा अपने जिवन साती के साथ इसके लावा भावनात्म के सम्मंद आपके हर रिस्ते में बहुत मजबूती से जुड़े रहेंगे तो जो भावनाई हैं वो आपकी काफी बार आहत होंगी आपको काफी बार भावगता का सामना करना पड़ेगा लगबग हर रिस्ते में तो चंदर्मा और मंगल का ये यूति आपको काफी परहिसान रखेगा कभी कभी काफी जदा उतार चड़ाओ आपकी लाइफ को देगा ये कुछ परिणाम है जो जब सामने आ सकते हैं जब आपका चंदर्मा और मंगल आपके बारवेभाव में